हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है sunbik classes में। खेलों के महाकुंभ ओलंपिक समाप्त हो गया है। जापान के टोक्यो शहर में खेला गया ओलंपिक से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाक्रम को देखेंगे। ओलंपिक के अध्यक्ष थॉमस बॉग हैं, जो जर्मनी के हैं और इसके मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में है। ओलंपिक का उद्देश्य था सिटियस अल्टियस फोर्टियस, जिसका अर्थ होता था तेज, ऊंचा, बलवान। लेकिन कोरोना काल के बाद इसमें एक और शब्द जोड़ा गया, सिटियस अल्टियस फोर्टियस और कम्युनेटर, जिसका अब अर्थ हो गया है तेज, ऊंचा, बलवान, एकजुट या साथ में। ओलंपिक खेल 23 जुलाई 2021 से 8 अगस्त 2021 तक चला था। टोटल खेल 33 हुए थे और स्पर्धा तीन सौ उनचालीस था। इसका शुभंकर मिराई तोबा था। मिराई तोबा नाम जापानी शब्द चमत्कार पर आधारित है, जिसका अर्थ होता है अनंत काल। इस ओलंपिक का मोटो था यूनाइटेड बाय इमोशन। मोटो था यूनाइटेड बाय इमोशन और मशालधारी थी नाओमी ओसाका। मशाल का थीम था hope lights our ways. India के तरफ से भारत के ओलंपिक थीम सॉन्ग था लक्ष्य तेरा सामने है, जिसकी आवाज़ मोहित चौहान ने दी थी। ए आर रहमान ने भी एक थीम सॉन्ग लॉन्च किया था जो था हिंदुस्तानी बे। इस चीयर सॉन्ग को अनन्या बिरला ने आवाज़ दी थी। भारत के तरफ से 18 खेलों के लिए 126 खिलाड़ी शामिल हुए थे और ध्वजवाहक के रूप में ओपनिंग सेरेमनी में बॉक्सर मैरी कॉम और पुरुष हॉकी टीम के कप्तान मनप्रीत सिंह थे। समापन समारोह में रेसलर बजरंग पुनिया थे। अब आइए पदक तालिका देख लेते हैं। एक बार फिर से अमेरिका पदक तालिका में टॉप पे रहा, उनचालीस गोल्ड, इकतालीस सिल्वर, तैंतीस ब्रॉन्ज, टोटल 113 पदक जीतकर। दूसरा पोजीशन पे रहा चीन, अड़तीस गोल्ड, बत्तीस सिल्वर, अठारह ब्रॉन्ज, टोटल अट्ठासी पदक के साथ। तीसरा स्थान जापान रहा, सत्ताईस गोल्ड, चौदह चौदह सिल्वर, सत्रह ब्रॉन्ज, टोटल अंठावन पदक के साथ। और भारत का पोजीशन अड़तालीसवां नंबर रहा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज के साथ टोटल सात पदक। ओलंपिक इतिहास में भारत के ये सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा। ये सब भारत के सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी हैं। अब आइए एक एक करके देखते हैं। neeraj chopada टोक्यो 2020 में स्वर्ण पदक विजेता, यह पानीपत हरियाणा के निवासी हैं और इनका खेल है ट्रैक और फील्ड, भाला फेंक, जेवलिन थ्रो।
इन्हें गोल्डन बॉय के नाम से मशहूर है। भारतीय ओलंपिक इतिहास में 100 वर्षों में ट्रैक और फील्ड में पहला मेडल सतासी दशमलव पाँच आठ मीटर फेंक कर प्राप्त किए हैं। यह व्यक्तिगत खेल में गोल्ड जीतने वाले शूटर अभिनव बिंद्रा 2008 के बाद दूसरे खिलाड़ी बन गए। दूसरा देखते हैं टोक्यो 2020 में रजत पदक विजेता साइखोम मीराबाई चानू। यह मणिपुर के निवासी हैं और इनका खेल है भारोत्तोलन। चानू ने क्लीन एवं जर्क में 115 किलोग्राम और स्नैच में सतासी किलोग्राम से कुल 202 किलोग्राम वजन उठाकर उनचास केजी वर्ग में उनचास केजी वर्ग में रजत पदक अपने नाम की। इससे पहले 2000 के सिडनी ओलंपिक में कर्णम मल्लेश्वरी ने कांस्य पदक जीती थी। अब देखते हैं रवि कुमार दहिया जी टोक्यो 2020 में रजत पदक विजेता हैं, निवासी सोनीपत हरियाणा, खेल कुश्ती संतावन के जी भार। टोक्यो ओलंपिक 2020 के पुरुष फ्री स्टाइल संतावन के जी भार वर्ग के फाइनल मुकाबले में रूस ओलंपिक समिति, जो इस बार आरओसी के नाम से जाना जाता था, जायूर उगियेव के सामने चार सात से हार का सामना कर रजत पदक से ही संतोष करना पड़ा। रवि कुमार दहिया जी को रजत पदक मिला। टोक्यो 2020 में कांस्य पदक विजेता पुरसल्ला वेंकट सिंधु, पीवी सिंधु, निवासी हैदराबाद आंध्र प्रदेश के, खेल बैडमिंटन। सिंधु लगातार दो ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली महिला और दूसरी भारतीय खिलाड़ी बन गई। पीवी सिंधु रियो 2016 में रजत पदक जीती थी। इससे पहले सुशील कुमार ने बीजिंग में 2008 में कांस्य और लंदन 2012 में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय बने थे। लवलीना बोरगोहेन टोक्यो 2020 में कांस्य पदक विजेता हैं। यह असम के निवासी हैं और इनका खेल है मुक्केबाजी। महिला बॉक्सिंग के उनहत्तर किलो भार में उनहत्तर किलो भार वर्ग में अपने पहले ही ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम कर ली है। और अगला देखते हैं टोक्यो 2020 में कांस्य पदक विजेता बजरंग पुनिया, जो हरियाणा के निवासी हैं। इनका खेल है कुश्ती। कुश्ती के ये पैंसठ किलो भार में लड़ते हैं। वो ब्रॉन्ज मेडल के मुकाबले में उन्होंने कजाकिस्तान के पहलवान दौलत न्याजबेकोव को आठ जीरो से पछाड़ कर जीता है। टोक्यो 2020 में कांस्य पदक विजेता एक और है भारतीय हॉकी टीम, जो इकतालीस साल बाद जीत मेडल जीता है। टीम इंडिया ने इकतालीस साल बाद देश की ओलंपिक में पदक दिलाया है और भारत ने जर्मनी को ब्रॉन्ज मेडल के लिए हुए मुकाबले में पाँच चार से हराया। भारत ने जर्मनी को पाँच चार से हराकर ब्रॉन्ज मेडल जीता है।
टीम इंडिया का सफ़र देख लेते हैं हॉकी टीम का। उन्नीस सौ अट्ठाईस, उन्नीस सौ बत्तीस, उन्नीस सौ छत्तीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ चौंसठ और उन्नीस सौ अस्सी ओलंपिक में गोल्ड अपने नाम किया था। उन्नीस सौ साठ में सिल्वर और उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ बहत्तर और इस साल 2021 में ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया था। इस साल के हॉकी टीम के कप्तान थे मनप्रीत सिंह और गोलकीपर थे श्रीजेश। भारतीय महिला हॉकी टीम चौथे स्थान पर रही। वंदना कटारिया ने ओलंपिक के इतिहास में हैट्रिक लगाने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बन गई। महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल थी और गोलकीपर सविता पुनिया थी। भारतीय गोल्फर अदिति अशोक मात्र दो शॉट पीछे रह चौथे स्थान पर रही। ओलंपिक में अब तक भारत को 10 गोल्ड, 9 सिल्वर और 16 ब्रॉन्ज, टोटल 35 पदक अपने नाम किया है। इस ओलंपिक में विशेष क्या रहा वो देखते हैं। कराटे, स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग, स्केटबोर्डिंग से लेकर सर्फिंग तक चार नए खेल शामिल किए गए। बेसबॉल को तेरह साल बाद वापसी हुई और इस ओलंपिक में सीरियाई टेबल टेनिस खिलाड़ी हेड जाजा मात्र 12 वर्ष की सबसे छोटी खिलाड़ी रही और सबसे उम्रदराज खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया घुड़सवार मैरी हैना छियासठ वर्ष की रही। जापान के एबे हाईफूमी ने जीता जूडो का गोल्ड मेडल। उनकी बहन ऊटा हाईफूमी ने भी जूडो में ही अपने देश को दिलाया स्वर्ण पदक। ऐसा पहली बार हुआ कि ओलंपिक में एक ही दिन में किसी सगे भाई बहन ने गोल्ड मेडल जीता हो। ऑस्ट्रेलिया की तैराक एम्मा मैककॉन एक ओलंपिक में सात पदक जीतने वाली पहली महिला तैराक बन गई है। जापान की तेरह साल की मोमिजी निशिया ओलंपिक के इतिहास में गोल्ड मेडल जीतने वाले सबसे कम उम्र के एथलीटों में से एक बन गई है। कतर के मुताज एसा बरसिम और इटली के जियान मार्को ताम्बरी Tokyo Olympic में प्रतियोगिता के संयुक्त विजेता रही और स्वर्ण पदक साझा किया गया है। यह ऊंची कूद के खिलाड़ी थी। इटली के मार्शल जैकब्स ने 9.8 सेकेंड का समय निकालकर पुरुषों की 100 मीटर दौड़ के नए बादशाह बन गए और गोल्ड मेडल अपने नाम किए। अलेक्जेंडर ज़वेरेव ने टोक्यो ओलंपिक खेलों की टेनिस प्रतियोगिता के पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है। हॉकी का पदक गोल्ड बेल्जियम ने जीता, सिल्वर ऑस्ट्रेलिया ने और ब्रॉन्ज भारत के नाम रहा। महिला हॉकी का गोल्ड नीदरलैंड ने जीता अर्जेंटीना को हराकर। चीन की युवा निशानेबाज यांग क्योन ने महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में गोल्ड मेडल पर निशाना लगाकर अपने देश की झोली में टोक्यो ओलंपिक का पहला गोल्ड मेडल जीतने की उपलब्धि नाम की।
आगे देखते हैं, नेत्रा कुमानन ओलंपिक में क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला नाविक बनी थी और तमिलनाडु की भवानी देवी ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली भारत की पहली तलवारबाजी तलवारबाज बनी। माना पटेल ओलंपिक में क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला तैराक बनी। समापन समारोह का थीम था, ओलंपिक के समापन समारोह का थीम था वर्ल्ड्स बी शेयर। और अगला जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक होगा ये बत्तीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक था जो टोक्यो जापान में हुआ, और अगला जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक होगा वो पेरिस में होगा 2024 में, और उससे अगला ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2028 में होगा लॉस एंजलिस यूएसए में, और पैंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2032 में ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होगा। अब पैरा ओलंपिक का देख लेते हैं जो जापान टोक्यो में ही खेला जाएगा कुछ दिनों बाद। इसके शुभंकर हैं सोमाइटी, जिसका अर्थ होता है इतनी शक्तिशाली। इंडिया के तरफ से चौंतीस पैरा एथलीट खिलाड़ी नौ खेलों में भाग लेंगे। कर दे कमाल तू पैरा ओलंपिक के लिए थीम गीत है जो एक दिव्यांग क्रिकेटर खिलाड़ी संजीव सिंह ने लिखा और गाया है। यह वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। धन्यवाद।